L&R Classes पर आपका स्वागत है। आज हम बात करते हैं सहायक आचार्य जो परीक्षा अभी 17 मार्च को होने वाली है, उससे जुड़ी हुई तैयारी के बारे में। तो जो दो पेपर होने वाले हैं उसमें प्रथम प्रश्न पत्र जो है उसमें पाँच इकाइयां है और द्वितीय प्रश्न पत्र में भी पाँच इकाइयां है। द्वितीय प्रश्न पत्र मुख्य रूप से हमारा साहित्य आधारित है, लेकिन जो प्रथम प्रश्न पत्र है उसमें भाषा है, काव्यशास्त्र है, विभिन्न प्रकार के पाठ लगाए गए हैं। तो वे पांच इकाइयां जो प्रथम प्रश्न पत्र की है, उन पांच इकाइयों से जुड़े हुए ये एक पेपर पैटर्न के अनुसार प्रश्न पत्र पर हम बात करते हैं, इसको हल करके देखते हैं। 150 सवाल का ये प्रश्न पत्र। पहला प्रश्न है, हिंदी भाषा के विकास के संबंध में असंगत कथन है। हिंदी भाषा का विकास, पहली बात तो हिंदी भाषा के विकास की बात हो रही है, ये दूसरी बात है। सबसे पहली बात है, पूछा क्या जा रहा है, असंगत कथन है। असंगत कथन पूछा जा रहा है, इसका अर्थ है गलत कथन। ये असंगत कथन है, इसका अर्थ है कि इसमें से जो चार ऑप्शन हमारे सामने दिखाई दे रहे हैं उसमें से गलत कौन सा है उसको छांटना है। तो अब बात हो रही है हिंदी भाषा के विकास के संबंध में असंगत कथन। किसका विकास? हिंदी भाषा का विकास संस्कृत से शुरू हुआ था और उस प्रक्रिया में ये जो चार कथन दिए हुए हैं उसमें से कौन सा सही है। संदेश रासक की भाषा अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं के बीच की स्थिति है। संदेश रासक जो कि अब्दुल रहमान की पुस्तक है, अब्दुल रहमान, अब्दुल रहमान की पुस्तक है और इसे क्या माना जा रहा है, अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय भाषाओं के बीच की कड़ी। यानी अपभ्रंश जो भाषा थी प्राकृत से, यानी सबसे पहले संस्कृत से थी, संस्कृत के दो रूप थे, वैदिक संस्कृत, फिर लौकिक संस्कृत, और फिर उसके बाद लौकिक संस्कृत के बाद आती है प्रथम प्राकृत अर्थात पाली, पाली के बाद आती है प्राकृत, और प्राकृत के बाद भाषा की अवस्था आती है अपभ्रंश। उस अपभ्रंश के और आधुनिक जो भारतीय भाषाएं अवधी, ब्रज, खड़ी बोली, सारी की सारी आधुनिक भारतीय भाषाएं हैं, उनके बीच की कड़ी के रूप में संदेश रासक की भाषा आती है, ऐसा भाषा वैज्ञानिकों का मानना है। नवीन प्रवृत्तियां यहाँ विकास पाने लगी थी, यानी इस अवस्था में नवीन प्रवृत्तियों ने विकास करना शुरू कर दिया था। ये है पहला कथन। दूसरा है, इसकी भाषा में, इसकी किसकी, संदेश रासक की भाषा में पश्चिमी हिंदी, गुजराती, राजस्थानी आदि के बीज देखे जा सकते हैं। पश्चिमी हिंदी, गुजराती और राजस्थानी के बीज संदेश रासक में देखे जा सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि ये जो पश्चिमी हिंदी, गुजराती, राजस्थानी है, ये सब आधुनिक भारतीय भाषाएं हैं, उनका समूह है पश्चिमी हिंदी, राजस्थानी, ये सब, और इनका बीज मिल जाता है संदेश रासक की भाषा में। अगला है, अवधी का संक्रांति कालीन स्वरूप समझने के लिए आज हमें एक प्रामाणिक कृति उपलब्ध है, यह है उक्ति व्यक्ति प्रकरण। यानी अवधि का संक्रांति कालीन यानी अपभ्रंश और आधुनिक भारतीय भाषाओं के बीच का जो समय है उसे क्या कहते हैं, संक्रांति काल, यानी दो कालों के संक्रमण का काल। और वो कृति कौन सी मानी जा रही है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण, जो दामोदर शर्मा की कृति है, दामोदर शर्मा की। और ये व्याकरण ग्रंथ है उक्ति व्यक्ति प्रकरण। उक्ति व्यक्ति प्रकरण में भी धातु, उक्ति व्यक्ति प्रकरण जो ग्रंथ है उसमें धातु रूपों में भी सरलीकरण की प्रक्रिया अपभ्रंश से पीछे है। ध्यान देने वाली बात है, एक ही शब्द में अंतर है, ज्यादा कुछ भी नहीं। परिवर्तन केवल एक शब्द का किया गया है और ये कथन गलत हो चुका है। बाकी तीन कथन सही थे और ये गलत है। क्यों गलत है? उक्ति व्यक्ति प्रकरण में धातु रूपों में भी सरलीकरण की प्रक्रिया, जैसे जैसे भाषा का स्तर बढ़ रहा था आगे, वैसे वैसे सरलीकरण की प्रक्रिया जो है वो आगे बढ़ती जा रही थी। सरलीकरण ज्यादा हो रहा था, सरलीकरण ज्यादा हो रहा था, जटिलता नहीं बढ़ रही थी, सरलीकरण हो रहा था, भाषा सरल हो रही थी, संयोगा अवस्था से वियोगा अवस्था की ओर आ रही थी। संयोग से वियोग की ओर आ रही थी और अपभ्रंश से आगे हैं। यहाँ क्या आता? अपभ्रंश से आगे हैं। इस प्रकार से होता तो ये कथन बिल्कुल सही होता, नहीं तो उक्ति व्यक्ति प्रकरण में धातु रूपों में भी सरलीकरण की प्रक्रिया अपभ्रंश से पीछे है, ये कथन गलत है। राजस्थानी के क्षेत्र के संबंध में संगत है। उदयनारायण तिवारी ने जो राजस्थानी का क्षेत्र बताया है उसके अनुसार पश्चिमी राजस्थानी या जिसे हम मारवाड़ी कहते हैं उसका क्षेत्र है जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर, उदयपुर भी इन्होंने साथ रखा है। अगला है पूर्वी मध्य राजस्थानी जिसे हम जयपुरी कहते हैं, और जयपुरी का ही भाग है, जयपुर खुद तो होगा ही, हाड़ौती उसका ही हिस्सा माना जाता है, तो ये कोटा बूंदी भी इसमें आएंगे। उत्तरी पूर्वी राजस्थानी अलवर में बोली जाती है, भरतपुर में बोली जाती है, मेवाती नाम से प्रसिद्ध है। और मालवी जो है वो राजस्थान की बोली होते हुए, राजस्थान की बोली होते हुए भी अधिकतर कहाँ बोली जाती है? एमपी में बोली जाती है। तो मालवी मध्य प्रदेश बिल्कुल सही है, इंदौर के आसपास, तो इसमें राइट हो गया, उपरोक्त सभी सत्य है। शौरसेनी अपभ्रंश से उद्भूत आधुनिक भाषा नहीं है, यानी जो अपभ्रंश थे उसमें शौरसेनी मुख्य था, और शौरसेनी में शौरसेनी की कौन सी उपभाषा नहीं है, कौन सी आधुनिक भाषा नहीं है, तो पश्चिमी हिंदी शौरसेनी से है। राजस्थानी भी आ, कुछ विद्वान गुर्जरी अपभ्रंश से मानते हैं, लेकिन शौरसेनी से मानी जाती है। पहाड़ी भी शौरसेनी अपभ्रंश से है, लेकिन लहंदा शौरसेनी अपभ्रंश से जुड़ी हुई नहीं है। अवधी के क्षेत्र के संबंध में असंगत है, यानी अवधी जो अवध प्रदेश के अवध प्रदेश में बोली जाती है उसके संबंध में कौन सा संगत नहीं है। असंगत यानी संगत कौन सा नहीं है, यानी असंगत यानी गलत कौन सा है। तो अवध प्रदेश के अलावा जो है उसमें संगत नहीं वाला आएगा। तो बिजनौर जो है वहां पर क्या बोली जाती है? खड़ी बोली बोली जाती है।
खड़ी बोली। अगर हम, हमें पहले से ही पता है कि बिजनौर में कौन सी बोली जाती है खड़ी बोली, तो हम पहले से ही इसको अलग कर देते हैं। और ये हमें पक्का नहीं पता है कि बिजनौर में कौन सी बोली जाती है, तो हम इधर से देख सकते हैं कि उन्नाव है, सीतापुर है, बस्ती है, बाराबंकी है, लखनऊ है, इलाहाबाद है, ये सब अवधि के क्षेत्र है। जैसे ही ये याद आएंगे तो हम उन्नाव पक्का कर देंगे अवधि में, सीतापुर, बस्ती ये पक्के हो जाएंगे। और ये बिजनौर भले ही हमें पता नहीं है कि यहाँ पर कौन सी बोली जाती है, लेकिन हमारा सवाल सही हो जाएगा। तो बिजनौर किसका केंद्र है? खड़ी बोली का। खड़ी बोली के संबंध में संगत है, संगत यानी सही, संगत का अर्थ है सही। खड़ी बोली के संबंध में सही कथन कौन सा है? तो खड़ी बोली के लिए सही कौन सा कथन है? देखिए, खड़ी मूलतः किससे बना है? खरी शब्द से। खरा, खरा जो शब्द होता है, खरा या खरी, तो खरी का अर्थ क्या होता है? शुद्ध। खरी यानी शुद्ध, खरी का अर्थ क्या है? शुद्ध। और कुछ विद्वान मानते हैं खड़ी का अर्थ है जो खड़ी हो, अर्थात पड़ी का उल्टा, पड़ी, पड़ी ऐसे वाली पड़ी यानी लेटी हुई, और खड़ी यानी खड़ी यानी लेटी हुई, पड़ी हुई, गिरी हुई भाषा जो धीरे धीरे बोली जाती है, उसकी बजाय पड़ी का उल्टा जो खड़ी है उसको खड़ी, खड़ी की उत्पत्ति का स्थान माना गया है। और कामता प्रसाद गुरु आदि के अनुसार खड़ी बोली का अर्थ क्या है? कर्कश बोली। खड़ी बोली का अर्थ है कर्कश। अब कर्कश वो किस अर्थ में लेते हैं? यह बोली ब्रज की तुलना में कर्कश है, यानी खड़ी बोली ब्रज में जो मिठास है उतनी खड़ी बोली में मिठास नहीं है। अतः इसका नाम कामता प्रसाद गुरु वगैरह कहते हैं कि इसका नाम खड़ी रखा गया। ये सारे के सारे कथन सत्य है। ब्रज भाषा के संबंध में असंगत है। क्या पूछा गया है? ब्रज भाषा के संबंध में असंगत यानी गलत कौन सा है? असंगत का अर्थ क्या हुआ? गलत कौन सा है? ब्रज का पुराना अर्थ क्या था? पशुओं या गायों का समूह या चारागाह आदि। चारागाह जहां पर पशु चरण करते हैं वो चारागाह होते हैं, या फिर ब्रज का अर्थ है गायों या पशुओं का समूह। और इसका विकास शौरसेनी अपभ्रंश के मध्यवर्ती रूप से हुआ। ब्रज किससे उद्भूत हुई है? शौरसेनी अपभ्रंश से, और उसके भी मध्यवर्ती रूप से। ये बात बिल्कुल सही है। और अगला है, इसकी प्रमुख उपबोलियां भुक्सा, अंतर्वेदी, भरतपुरी, डांगी, माथुरी आदि है। बहुत महत्वपूर्ण है। सीधा इसका सवाल बन सकता है कि निम्न में से कौन सी ब्रज की ये बोली नहीं है, उपबोली नहीं है। तो भुक्सा, अंतर्वेदी, भरतपुरी, डांगी, माथुरी ये सब किसकी उपबोलियां है? ब्रज की उपबोलियां है। और ब्रज का विकास कौन से अपभ्रंश से हुआ है? शौरसेनी अपभ्रंश के मध्यवर्ती रूप से हुआ है। और चौथा जो इसमें कथन है, खड़ी बोली की आकारांतता के स्थान पर इकारांतता है। खड़ी बोली में क्या है? आकारांत है। खड़ी बोली कैसी है? तो एक सवाल अपना ये भी तैयार हो गया कि खड़ी बोली किस प्रकार की बोली है? आकारांत है। अब हम बात कर रहे हैं ब्रज की, यहाँ पर कहा गया है खड़ी बोली की आकारांतता के स्थान पर इकारांतता। इकारांतता नहीं है, ब्रज में है ओकारांतता। ब्रज में क्या है? ओकारांतता। ये बात भी महत्वपूर्ण है कि ब्रज कैसी है? ओकारांत। अब ओकारांत इकारांत क्या होते हैं? जो भी शब्द या वाक्य होते हैं उनके अंत में आ ज्यादा आता है तो आकारांत, ई ज्यादा आता है तो इकारांत, यानी शब्द या वाक्य का अंत किससे हो रहा है उसके आधार पर आकारांत, इकारांत, ओकारांत होते हैं। तो ब्रज किस प्रकार की है? ओकारांत बोली है। भोलानाथ तिवारी के अनुसार पिंगल के संबंध में असंगत है। भोलानाथ तिवारी के अनुसार पिंगल के संबंध में, किसके संबंध में? पिंगल, पिंगल के संबंध में असंगत है। पिंगल के संबंध में असंगत यानी पिंगल के संबंध में गलत कौन सा है, असत्य कौन सा है? तो देखिए, यह ब्रज भाषा का एक अन्य नाम भी माना गया है। बिल्कुल ब्रज भाषा के पुराने रूप को कुछ विद्वान पिंगल कहते हैं। पिंगल या पिंगल शास्त्र का संबंध कविता से है और राजस्थान में डिंगल के अतिरिक्त, डिंगल मुख्य थी राजस्थान में, मारवाड़ी का पुराना रूप क्या कहलाता था? डिंगल कहलाता था। और डिंगल के अतिरिक्त ब्रज भाषा का भी काव्य भाषा के रूप में प्रयोग होता रहा है। अतएव वहां डिंगल के रूप साम्य पर ब्रज भाषा को पिंगल कहा गया, यानी जिस प्रकार से डिंगल है उसी के अनुरूप, उसी के अनुकरण में डिंगल के रूप साम्य के आधार पर डिंगल पिंगल एक साथ आसानी से बोला जा सके, इसलिए इसको ब्रज भाषा के पुराने रूप को पिंगल कहा गया। यों कदाचित इसके पूर्व अपभ्रंश या शौरसेनी अपभ्रंश के लिए पिंगल का प्रयोग राजस्थान में आरंभ हुआ। ये बात बिल्कुल सही है। और अगला है, पिंगल को देव भाषा भी कहा गया है। पिंगल को देव भाषा नहीं कहा गया है, अपितु पिंगल को क्या कहा गया है? नाग भाषा कहा गया है। पिंगल को क्या कहा गया है? नाग भाषा कहा गया है। पिंगल को क्या कहा गया है? नाग भाषा कहा गया है। ये बात महत्वपूर्ण है। भोजपुरी के प्राचीन कवियों में उल्लेखनीय नामों के संबंध में असंगत है। भोजपुरी के प्राचीन कवियों में कबीर का नाम बिल्कुल आता है। कबीर भोजपुरी के प्राचीन कवियों में आते हैं, जो आधुनिक भक्तिकाल के प्रमुख स्तंभ है। धर्मदास भी भोजपुरी से जुड़े हैं, धरणीदास भी भोजपुरी से जुड़े हैं, लेकिन चतरूपमल का भोजपुरी से कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ चतरूपमल उत्तर होगा। शुद्ध मेवाती क्षेत्र के संबंध में असंगत है, यानी शुद्ध मेवाती क्षेत्र कहाँ कहाँ है? अलवर, भरतपुर, गुड़गांव। शुद्ध मेवाती अलवर में, भरतपुर में और गुड़गांव में बोली जाती है और सवाई माधोपुर में शुद्ध मेवाती नहीं बोली जाती। तो यहाँ पर ये सरल सा सवाल, उत्तर क्या होगा? सवाई माधोपुर। असंगत पूछा गया है तो सवाई माधोपुर उत्तर हो जाएगा। किस अनुच्छेद के अनुसार संसद में हिंदी अथवा अंग्रेजी, किसका सवाल है? संविधान से जुड़ा, संविधान में भाषा जो है उससे जुड़ा सवाल है। संसद में हिंदी अथवा अंग्रेजी भाषा में कार्य किया जाएगा, यानी मुख्य रूप से किसमें कार्य होगा संसद का? या तो हिंदी में होगा या फिर अंग्रेजी में होगा। परंतु यदि कोई सद, संसद सदस्य इन दोनों भाषाओं में अपने विचार व्यक्त नहीं कर सकता तो वह अपने विचार उसकी अपनी मातृभाषा में व्यक्त कर सकता है। यह बात किसमें कही गई है? अनुच्छेद आर्टिकल 120 में कही गई है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और राज्यों की ये मातृभाषा की जो बात है वो 210 में है। यही बात जो संसद के संबंध में है, राज्य के संबंध में ये बात होगी तो अनुच्छेद कौन सा हो जाएगा? 210 हो जाएगा। और 343 में क्या है? ए 343 में भाषा संबंधी प्रावधान आए हुए हैं।
किस अनुच्छेद के अनुसार किसी व्यथा निवारण के लिए संघ अथवा राज्य, किसी व्यथा निवारण के लिए, किसी व्यथा निवारण के लिए संघ अथवा राज्य के किसी भी अधिकारी या प्राधिकारी को संघ अथवा राज्य में प्रयोग होने वाली किसी भाषा में अभिवेदन देने का प्रत्येक व्यक्ति का हक होगा। यानी कोई भी व्यक्ति अगर अपना कोई अधिकारी या प्राधिकारी को संघ अथवा राज्य में प्रयोग में होने वाली किसी भी भाषा में अभिवेदन देना चाहे तो प्रत्येक व्यक्ति दे सकता है। यह बात किस अनुच्छेद में मिलेगी? अनुच्छेद 350 में। अनु-, अनुच्छेद 350 में किसी भी व्यथा के निवारण की बात है और वो किसी भी भाषा में दे सकता है। ये बात मुख्य बात क्या है कि किसी भी भाषा में अभिवेदन देने का प्रत्येक हक प्रत्येक व्यक्ति को हक होगा। ये अनुच्छेद है 350। कुछ अनुच्छेद है जिनको हमें याद करना है, बहुत ही कम है और आसानी से याद हो सकते हैं, वहां से ये दो सवाल जरूर बनने वाले हैं। देवनागरी की विशेषताओं के संबंध में असंगत है। देवनागरी की विशेषताएं, देवनागरी की विशेषताएं देखिए, ये देवनागरी की विशेषताओं के संबंध में असंगत मतलब असत्य और मतलब विशेषता कौन सी नहीं है, ये बात आई है। अब देखो सबसे पहली विशेषता, लिपि चिन्हों के नाम ध्वनि के अनुरूप है, यानी अपनी देवनागरी में जैसा बोला जाता है वैसा ही लिखा जाता है। जैसे ये ह बोलेंगे तो ह ही लिखेंगे, लेकिन इंग्लिश में अलग है। एच जो है, एच लिखते हैं बोलते ह है, ऐसा हमारे यहाँ पर नहीं है। लिपि चिन्हों के नाम कैसे हैं, जैसा उच्चारण होता है वैसे ही नाम मिलते हैं। फिर है एक ध्वनि के लिए एक लिपि चिन्ह, यानी एक ही ध्वनि के लिए एक ही लिपि चिन्ह है। अंग्रेजी में जैसे क है उसको कभी सी कह दिया, कभी के कह दिया, ऐसी वाली स्थिति नागरी में नहीं है।
और लिपि चिन्हों की अपर्याप्तता है ही नहीं, ढेर सारे लिपि चिन्ह है, पर्याप्तता क्या अति पर्याप्तता है, इसीलिए ये टंकण की व्यवस्था में थोड़ी परेशानियां भी आ जाती है, ज्यादा होने के कारण अपर्याप्तता है ही नहीं। जो लिपि चिन्ह चाहिए वो सारे के सारे उपलब्ध है, जो बोला जाता है वही लिखा जाता है और पर्याप्त लिपि चिन्ह उपलब्ध है। ह्रस्व एवं दीर्घ स्वर के लिए स्वतंत्र चिन्ह है, ऐसा नहीं है ए बराबर अ और आ दोनों हो रहे हैं, ऐसा नहीं है। अ बोला तो अ ही लिखा जाएगा, आ बोला तो आ ही लिखा जाएगा। ये हमारे देवनागरी की बहुत बड़ी बड़ी विशेषताएं हैं। अगला है, किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध है? तो अधीक्षक, अधोवस्त्र, अधिग्रहित। अधीक्षक बिल्कुल शुद्ध है, अधोवस्त्र बिल्कुल शुद्ध है, अधिग्रहित बिल्कुल शुद्ध है। अनुदित, आनुषंगिक, अनसुया, तो इसमें से देखिए अनुदित बिल्कुल शुद्ध है, अनुधन उदित होता है, आनुषंगिक बिल्कुल शुद्ध है। अनसुया कैसे लिखा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, अनसुया। और उल्लंघन, उपलक्ष्य, ये दोनों तो बिल्कुल शुद्ध। ऊर्जस्वित होता है, उ बड़ा, इस प्रकार से लिखा जाएगा। कृतज्ञ, कुमुदिनी बिल्कुल शुद्ध, और किरीट की छोटी और री बड़ी, किरीट। इस प्रकार से इसमें एक गलत, एक गलत, एक गलत, तो ये ऑप्शन हो गए गलत और पहला वाला बिल्कुल सही। शुद्ध शब्द है नारायण, निजी, निरुत्साहित, निर्लंब। तो शुद्ध शब्द कौन सा होगा? नारायण अशुद्ध है, शुद्ध क्या होगा? नारायण, नारायण। निजी बिल्कुल शुद्ध लिखा हुआ है। निरुत्साह, निरुत्साह, निरुत्साह शुद्ध क्या है? निरुत्साह। और निरअवलंब, निरवलंब, इस प्रकार से निर्लंब नहीं होता है शब्द, निरवलंब होता है। इस प्रकार से ये शुद्ध शब्द है।
शुद्ध वाक्य नहीं है, शुद्ध वाक्य नहीं है मतलब गलत वाक्य कौन सा है? शुद्ध वाक्य नहीं है, कौन सा वाक्य शुद्ध नहीं है तो गलत वाक्य कौन सा है? कृपया गंदगी न करें, कृपया गंदगी न करें, बिल्कुल शुद्ध है। इस पाठ को पढ़ो, इस पाठ को पढ़ो नहीं, को की यहाँ आवश्यकता नहीं है, ये अनावश्यक आ गया है। अगर कर्म पर ज्यादा बल देने की आवश्यकता हो तो तो को का प्रयोग करते हैं, लेकिन सामान्य वाक्य में को का प्रयोग नहीं करते। और इसका शुद्ध क्या होगा? यह पाठ पढ़ो, यह पाठ पढ़ो। तो यहाँ अशुद्ध क्या हुआ? अशुद्ध हुआ इस पाठ को, इस पाठ को को लिखने की कोई जरूरत नहीं थी, इसलिए यहाँ पर इस भी बदल गया और यह पाठ पढ़ो, ये बात शुद्ध हो गई। कुएं पर कौन पानी भर रहा है? बिल्कुल शुद्ध है। अच्छा खाना आनंद की वस्तु होता है, होती है नहीं, खाना के लिए आ रहा है इसलिए होता है, ये बिल्कुल शुद्ध है। अशुद्ध वाक्य नहीं है। सवाल क्या है? अशुद्ध वाक्य नहीं है, तो अर्थ क्या हुआ? अशुद्ध वाक्य नहीं है मतलब पहली बात तो इसमें पूछा क्या जा रहा है कि शुद्ध वाक्य कौन सा है। क्या पूछा जा रहा है? शुद्ध वाक्य, शुद्ध वाक्य है। सवाल क्या पूछा गया है? शुद्ध वाक्य कौन सा है, अशुद्ध नहीं है मतलब शुद्ध वाक्य कौन सा है। मेरा यहाँ कोई जानकार नहीं, बिल्कुल सही लिखा हुआ है, मेरा यहाँ कोई जानकार नहीं। फिर है इतर, इत्र के भीतर सुगंध है, नहीं इत्र में सुगंध है, मैं आएगा, क्या आएगा? मैं सुगंध है, इस प्रकार से आएगा। कोई भी आदमी की हालत ठीक नहीं, कोई भी नहीं होता, किसी भी आदमी की हालत ठीक नहीं। क्या होगा? किसी भी आदमी की हालत ठीक नहीं। आज बजट के ऊपर, के ऊपर ऊँट नहीं है जो ऊपर चढ़ा जाएगा, आज बजट पर बहस होगी, आज बजट पर बहस होगी, आज बजट पर बहस होगी। इस प्रकार से लिखा होता तो ये सारे के सारे शुद्ध होते।
देखिए, अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण युक्त वाक्य है। सवाल किसका है? विशेषण का। विशेषण में भी कौन सा? अनिश्चित परिमाणवाचक। परिमाण कहाँ होता है? मात्रा, मात्रा में, यानी मात्रा की दृष्टि से, मात्रा की दृष्टि से जो गणना होती है वो परिमाणवाचक विशेषण है। और उसमें भी अनिश्चित पूछा गया है तो इसमें निश्चितता नहीं होगी, दो लीटर चार लीटर वाली बात नहीं होगी। तो अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण युक्त वाक्य है। तो देखिए पहला क्या है, उसके पास बीस एकड़ जमीन है। उसके पास बीस एकड़ जमीन है। कितनी जमीन है? बीस एकड़ निश्चित है। कितनी जमीन है? बीस एकड़। परिमाण है, जमीन एकड़ में है तो परिमाण तो है, लेकिन कैसा परिमाण है? ये निश्चित परिमाण है, क्योंकि जमीन कितनी? बीस एकड़ है। दो दर्जन केले बीस रुपए के हैं। दो दर्जन केले, दो दर्जन है तो संख्या है, और दूसरा एक और शब्द आया देखिए, बीस रुपए, ये भी संख्या है। तो ये कैसा वाक्य होगा? संख्यावाचक, और उसमें भी कैसा? निश्चित संख्यावाचक। कैसा? निश्चित संख्यावाचक। मुझे भी कुछ नाश्ता दे दो, मुझे भी कुछ नाश्ता, कुछ मतलब कुछ भी दे दो। तो यहाँ पर अनिश्चितता हो रही है, तो ये अनिश्चित परिमाण है और यही हमें पूछा गया है। कुछ लड़के मैदान में खेल रहे हैं। कुछ लड़के, अब पहली बात तो लड़के हैं तो संख्या की गिनती है, संख्यावाचक है, और कुछ है तो कैसा है? अनिश्चित संख्या। कैसा होगा? अनिश्चित संख्यावाचक होगा। तो ये है विशेषण के कुछ उदाहरण। संबंध बोधक अव्यय का प्रयोग हुआ है। क्या पूछा गया है? संबंध बोधक अव्यय। संबंध बोधक अव्यय कहाँ होता है? जहां संज्ञा का क्रिया के साथ संबंध, जिस अव्यय के द्वारा संज्ञा का क्रिया के साथ संबंध क्या है वो दर्शाया जाए, वहां संबंध बोधक अव्यय होता है। अब पहला उदाहरण है, ये आकाश में तारे कैसे चमकते हैं। आकाश में तारे कैसे चमकते हैं, यहाँ पर चमकने और आकाश में किसी प्रकार का कोई ये तालमेल, कोई संबंध नहीं स्थापित हो रहा है, तो संबंध बोधक तो नहीं होगा, लेकिन क्या होगा? ये क्रिया विशेषण है, और क्रिया विशेषण का भी कौन सा भेद? परिमाणवाचक क्रिया विशेषण।
परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। अब यहाँ पर एक बात है कि कैसे आया है और परिमाणवाचक क्यों हुआ, लेकिन तारे जो होते हैं वो आकाश में अनगिनत मात्रा में होते हैं। ये सोचने की बात है, कैसे चमकते हैं, टिमटिमाते हुए चमकते हैं वो ठीक है, लेकिन वे चमक उनकी दिखाई देती है और रुक जाती है, उनकी मात्रा जो है वो स्थिर है वहां पर। तो ये कैसे हैं, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण का ये वाक्य है। मोर बादलों की ओर देखकर नाचने लगता है। अब नाचा कौन? मोर नाचा, तो क्रिया क्या है? नाचना। और किसकी ओर देखकर? बादलों की ओर देखकर मोर नाचा, मोर नाचा। अब नो, मोर के नाचने का संबंध किसके साथ है? बादलों की ओर, की ओर आया है। अकेला की होता तो तो संबंध नहीं होता, की ओर आया है तो बादलों की ओर से इसका संबंध जुड़ा, की ओर। मोर किस ओर देखकर नाचा? बादलों की ओर देखकर। और उसे पता क्यों नाचा? क्योंकि उसे लगा कि बारिश आने वाली है। तो नाचने और बादलों की ओर, मोर के नाचने और बादलों में संबंध स्थापित हो रहा है, तो यहाँ पर संबंध बोधक अव्यय होगा। अगला है मनीष तुरंत आ गया। मनीष कब आया? तुरंत आया। मनीष कब आया? तुरंत आया। काल वाचक क्रिया विशेषण। मनीष कब आया? तुरंत आया, तो कालवाचक क्रिया विशेषण। वर्षा रुक गई और मोर नाच उठे। वर्षा रुक गई और मोर नाच उठे, यानी पहले तो बादलों को देख की और देखकर नाच रहे थे तो आपस में संबंध स्थापित हो रहा था, तब तो संबंध बोधक था। या अब वर्षा रुक गई और आते ही सीधा समुच्चय बोधक हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? समुच्चय। दो वाक्य आपस में जुड़ रहे हैं तो समुच्चय बोधक अव्यय, समुच्चय बोधक अव्यय। वर्षा रुक गई और मोर नाच उठे, इसमें तो मोर बादलों की ओर देखकर नाचने लगता है, ये संबंध बोधक अव्यय है।
किस विकल्प में सकर्मक क्रिया का प्रयोग हुआ है? सकर्मक क्रिया पूछी जा रही है, सकर्मक यानी कर्म सहित, कर्म सहित यानी ऐसी क्रिया जिसमें कर्म हो या कर्म की संभावना मौजूद हो, वो क्या होगी? सकर्मक क्रिया होगी। तो पहला ही वाक्य है कि लड़का इस विद्यालय में पढ़ता है, तो कर्म के लिए क्या का जवाब मिलना जरूरी होता है? क्या, कौन का जवाब तो मिल रहा है, तो लड़का कौन पढ़ता है? लड़का पढ़ता है, उससे कर्म का निर्धारण हम नहीं कर सकते। क्या का जवाब मिलेगा तभी हम निर्धारण कर पाएंगे। तो क्या पढ़ता है का जवाब नहीं मिल रहा है, यहाँ पुस्तक, लड़का विद्यालय में पुस्तक पढ़ता है होता तो तो ये सकर्मक पढ़ता है क्रिया हो जाती, लेकिन लड़का इस विद्यालय में पढ़ता है, इस पर्टिकुलर सेंटेंस में यहाँ ये नहीं पूछा गया है कि पढ़ता है क्रिया विद्यालय में पढ़ता है, उसके लिए पूछा जा रहा है। पढ़ता है क्रिया अकेली आती और पूछा जाता तो, तो उसमें संभावना थी पुस्तक की, पर विद्यालय में पढ़ता है, विद्यालय में पढ़ता है मतलब यहाँ अधिकरण का बोध हो रहा है। कहाँ पढ़ता है? अधिकरण कारक आ रहा है, कर्म कारक, कारक नहीं आ रहा है। इस वजह से यहाँ लड़का विद्यालय में, लड़का इस विद्यालय में पढ़ता है, ये सकर्मक क्रिया नहीं होगी, अकर्मक होगी। और माँ ने बच्चे को खाना खिला दिया, माँ ने बच्चे को खाना खिला दिया, क्या खिलाया? खाना। तो जवाब मिल गया, सकर्मक हो गई। चिड़िया उड़ रही है, क्या, क्या का थोड़ी जवाब मिलता है, क्या उड़ रही है, नहीं मिल रहा जवाब, तो ये अकर्मक हो गई। बच्चा रोता है ये तो क्या का जवाब नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पर भी अकर्मक क्रिया है। उपसर्ग की दृष्टि से असंगत है। उपसर्ग की दृष्टि से असंगत पूछा गया है, मतलब गलत कौन सा है ये पूछा गया है। अधिष्ठान, अधिधन स्थान, अधिधन स्थान क्या बनता है? अधिष्ठान, बिल्कुल सही है। व्याधि, विधन आधि, व्याधि, विधन आधि, वि उपसर्ग है, आधि मूल शब्द है। अभिजाते, अभिजात धन य, इसमें अभिजात धन य में वैसे प्रत्यय है य, अभिजात अभिधन जात धन य, अभि धन जात धन य। तो इसमें क्या हो जाएगा? अभी उपसर्ग है, जात मूल शब्द है और य प्रत्यय है, अभिजात्य। अभिजात्य शब्द में अभि धन जात धन य, इस प्रकार से। और अनुदित यानी अनुधन उदधन इत था, ईत नहीं, ई ई की मात्रा है तो ई होगा, ई नहीं होगा। अनुधन उदधन इत होगा, इत। तो ये हो गया इसमें सही उपसर्ग की दृष्टि से असंगत कथन कौन सा हुआ? अनुदित वाला। प्रत्यय की दृष्टि से असंगत युग्म छांटिए। पठनीय, पठ धन अनीय होता है, पठ धन अनीय, पठ धन अनीय, पठ धन अनीय, पठनीय। चाल धन आक कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, चाल धन आक क्या बनेगा? चालाक। चाल धन आक बराबर चालाक, चाल धन आक धन, चाल धन आक बराबर चालाक। और सह धन विष्णु क्या हो गया? सहिष्णु। पौधन अक पावक, पौधन अक पावक, अयादि संधि का उदाहरण है, अयादि संधि भी है इसमें। पौधन अक क्या बन गया? पावक, पौधन अक पावक। सच्चिदानंद का संधि विच्छेद होगा सत धन चित्त धन आनंद, बहुत ही महत्वपूर्ण, कई बार परीक्षाओं में आया हुआ सवाल। सत धन चित्त धन आनंद, सच्चिदानंद। किस विकल्प के सभी शब्द बहुव्रीहि समास से निर्मित है? लोकसभा, महावीर, बखूबी। यहाँ ध्यान देने वाली बात है, ये जो सवाल है इसमें तीन तीन शब्दों के जोड़े दिए हुए हैं। अब तीन तीन शब्दों के जोड़े दिए हुए हैं, वे इनमें से दो दो तो बहुव्रीहि के मिल जाएँगे, लेकिन तीसरा जो है वो किसी अलग समास का उदाहरण होगा। तो यहाँ पर देखिए लोकसभा, लोकसभा का क्या हुआ? लोक के लिए सभा, लोक के लिए सभा, के लिए सभा, लोक यानी लोगों की, लोगों के लिए सभा, लोकसभा, संसद का एक सदन है। संसद का क्या है? एक सदन है। तो ये किसी विशेष अर्थ में आ रहा है, इसलिए ये क्या है? विशेष अर्थ में, अर्थात तीसरा अर्थ आते ही सीधा क्या हो जाता है? बहुव्रीहि समास हो जाता है। तो लोकसभा में बहुव्रीहि है। महावीर, महान है जो वीर, महावीर में क्या है? महान है वो वीर, महान है जो वीर, महान है जो वीर। कौन? हनुमान हो सकते हैं, महावीर स्वामी भी हो सकते हैं। तो ये भी बहुव्रीहि का ही उदाहरण है। अगला है बखूबी। बखूबी, इसकी कोई अलग से तीसरा अर्थ नहीं निकलता और ये अव्ययीभाव का उदाहरण है। अव्यय शब्द से बना है, ब शब्द से अव्ययीभाव का उदाहरण। खूबी सहित अर्थ क्या होगा? खूबी सहित। अगला है मनोज, नीरज, दिवाकर। मनोज मन में उत्पन्न होने वाला, कामदेव मनोज, कामदेव का पर्यायवाची है। और नीरज जल में, नीर में उत्पन्न होने वाला, समास में वैसे वही शब्द रखा जाता है जो मूल में है। नीर में उत्पन्न होने वाला दिवाकर, दिवाकर यानी दिवा, दिवा यानी दिवस, दिवा या दिवस या दिन, दिवा दिवस या दिन, दिवा में कर देने वाला, दिवा में कर, कर का अर्थ क्या है? हाथ नहीं है, कर का अर्थ किरण है, करना भी नहीं है, किरण, किरण देने वाला। तो दिवाकर का अर्थ क्या है? तीसरा अर्थ क्या होता है हमें पता ही है, सूर्य का पर्याय है। तो जहां पर्याय दिखते हैं वहां सीधे हम क्या कर लेते हैं? बहुव्रीहि सीधा ही कर लेते हैं, मनोज, नीरज और दिवाकर। यहाँ पर हम सभी के अर्थ देख लेते हैं क्योंकि काम आने वाले हैं। चतुरानन यानी चार आनन है जिसके, चार आनन है जिसके, उसे कहते हैं चतुरानन। और तिरंगा तीन रंग है जिसके, अर्थात भारत देश का झंडा, भारत देश का झंडा, तो भारत के झंडे के लिए आ रहा है, वहां पर तो क्या होगा? बहुव्रीहि होगा, लेकिन केवल तीन रंग है जिसके इस प्रकार से होता तो दिगु में चला जाता, दिगु में हो सकता था। चाय वाय, चाय वाय, चाय के साथ वाय आ रहा है, चाय वाय, चाय वाय किसमें आएगा? द्वंद्व समास, जो समाहार द्वंद्व होता है उसमें जो अनावश्यक शब्द जैसे चाय के साथ वाय लगा दिया, चाय वाय, वाय की कोई उपयोगिता नहीं है, लेकिन पानी वानी चाय वाय इस प्रकार से हम बोल देते हैं, इसलिए चाय वाय में कौन सा होगा? अब समाहार द्वंद्व समास होगा। और पंचवटी, पंचवटी यानी ये पंचवटी जो है पांच वटियों का, पांच वटों का समूह, लेकिन यहाँ पर जो पांच वटों का समूह है वो एक स्थान के लिए आ रहा है। किसके लिए आ रहा है? स्थान के लिए। तो ये क्या है? तीसरा अर्थ निकल रहा है। क्या निकल रहा है? तीसरा अर्थ पंचवटी का। एक स्थान विशेष है जहां पर राम वगैरह ने कुटिया बनाई थी। और फिर है कर्ण फूल और नवरात्र। नवरात्र तो एक त्योहार विशेष के लिए आता है, त्योहार है, त्योहार विशेष है जो नवरात्र चैत्र में आता है और आसोज में आता है। लेकिन कर्ण फूल जो है उसका अर्थ है कर्ण फूल यानी कर्ण के लिए फूल, कर्ण यानी कान, कर्ण के लिए फूल, कर्ण यानी कान। अब कान के लिए फूल यानी कान का आभूषण, कर्ण के लिए फूल, तो कौन सा हो जाएगा? तत्पुरुष समास होगा। इसमें कौन सा होगा? तत्पुरुष। तो एक एक उदाहरण इसमें से अलग हो जाते हैं। ये तीन के जोड़े वाले सवाल अक्सर पूछे जाते हैं व्याकरण में। संयुक्त वाक्य का उदाहरण है। संयुक्त वाक्य में दोनों वाक्य स्वतंत्र हो सकते हैं, जिसमें किंतु, परंतु, लेकिन, या, अथवा इस प्रकार के शब्दों से वे जुड़ते हैं। तो आप चुप रहिए या बाहर चले जाइए, दोनों स्वतंत्र वाक्य है, बाहर चले जाइए, आप चुप रहिए। तो यहाँ पर या आया है, अथवा आ सकता था, कुछ भी आ सकता है जो या की जगह आ जाए। फिर आप चुप रहिए या बाहर चले जाइए, विकल्प दिया जा रहा है। तो यहाँ संयुक्त वाक्य का ही उदाहरण हो गया। अगला है देखिए, सुशील ने खेल में पदक प्राप्त करने के बाद सबको दावत दी। कोई अलग वाक्य नहीं लग रहा है, एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय, कोई जोड़ने का, दो वाक्यों का, एक वाक्य के ऊपर दूसरा वाक्य आश्रित, इस प्रकार का कुछ भी नहीं है। विधानार्थक जो सामान्य वाक्य होते हैं वो सरल वाक्यों में आते हैं। सामान्य वाक्य किसमें आते हैं? सरल वाक्यों में। तो ये हो गया एक उद्देश्य और एक विधेय वाला सरल वाक्य। सुशील ने खेल में पदक प्राप्त करने के बाद सबको दावत दी। फिर है, यह वही व्यक्ति है जो कभी बहुत धनवान था।
जो कभी बहुत धनवान था, ये आश्रित उपवाक्य है। ये क्या है? आश्रित उपवाक्य। और यह वही व्यक्ति है, ये हो गया प्रधान उपवाक्य। और ये किस प्रकार का है? मिश्र वाक्य का उदाहरण है। जो आया है मिश्र वाक्य का उदाहरण है। फिर है, श्याम काम करता तो अवश्य उन्नति करता। श्याम काम करता तो अवश्य उन्नति करता। तो श्याम काम करता तो अवश्य उन्नति करता, तो इसमें अवश्य उन्नति करता, इसमें कोई बदलाव वाक्य में नहीं हो रहा है। तो ये तो हो गया आपके प्रधान। और इधर श्याम काम करता, इसमें बदलाव होने की संभावना व्यक्त हो रही है, तो ये आश्रित होगा। और तो आ गया है तो यहाँ पर ये मिश्र वाक्य होगा। क्या होगा? मिश्र वाक्य। श्याम काम करता तो अवश्य उन्नति करता, काम किया नहीं तो उन्नति की नहीं। असंगत युग्म की पहचान कीजिए। अर्थ के आधार पर जो वाक्य है, अर्थ के आधार पर उसमें असंगत छांटना है। आज्ञा अर्थक जो होते हैं उनमें क्या दिया जाता है? आदेश दिया जाता है किसी को कि ये काम करो, गिलास लाओ, इस प्रकार से कोई कह दिया है, कुछ भी आदेश दे दिया है, आज्ञा दे दी है, या समय पर काम करने का कहा जाता है, तो वो क्या होगा? आज्ञार्थक। और इच्छार्थक यानी शुभकामना कि मेरी यह हार्दिक इच्छा है कि तुम प्रोफेसर बनो, इस प्रकार से कोई कहे तो उसमें इच्छार्थक होता है। और विधानार्थक में क्या होता है? जहां क्रिया द्वारा किसी कार्य की, कार्य के होने की या किसी तथ्य के होने की सकारात्मक रूप से जानकारी मिले, एक ही शब्द है जिसने अर्थ को बदल दिया। जहां क्रिया द्वारा किसी कार्य के होने की या किसी तथ्य के होने की कैसी जानकारी मिले? सकारात्मक। और नकारात्मक मिलेगी तो कौन सा वाक्य हो जाएगा? तो वाक्य हो जाएगा नकारात्मक है तो निषेधात्मक। कैसा होगा? निषेधात्मक, निषेधात्मक हो जाएगा। और शर्त कोई भी, यदि तुम मेहनत करते तो पास होते, ऐसी कोई शर्त रखी जाए, यदि तुम मेहनत करोगे तो पास हो जाओगे, इस प्रकार से शर्त रखी जाए तो वो संकेतवाचक वाक्य होते हैं। अर्थ के आधार पर आठ प्रकार के होते हैं।
मानकीकरण के अनुसार असंगत युग्म कौन सा है? मानकीकरण जो है वर्तनी का, उसके अनुसार असंगत युग्म कौन सा है? तो देखिए कौन सा होगा। श किससे मिलकर बनता है? क धन श धन अ, ये नहीं होता, तो ये एक ही गलती है, सीधा गलत। त्र त धन र, य ज धन य होता है, श्र श धन र होता है। हिंदी वर्तनी के मानक रूप की दृष्टि से अशुद्ध संख्यावाचक शब्द है। जो एक से सौ तक संख्यावाचक शब्द है उसमें से ये पूछा गया है, तो सत्तासी बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तिरानवे सही है, छियासठ बिल्कुल सही है, तिरपन नहीं होता, तिरपन होता है। क्या होता है? तिरपन होता है। क्या होता है? तिरपन। और तैतालीस जैसे ये हम लिखते हैं इसको तैतालीस इस प्रकार से, ऐसे कुछ शब्द है जो बोले कुछ और जाते हैं साधारण तौर पर, और मानकीकरण में उनका जो रूप है वही सही है। हिंदी मानकीकरण में किस विराम चिन्ह को छोड़कर हिंदी में शेष विराम चिन्ह वही ग्रहण कर लिए गए हैं जो अंग्रेजी में प्रचलित है। सबसे आसान सवाल, पूर्ण विराम जिसे हम खड़ी पाई कहते हैं, खड़ी पाई एक अपनी हिंदी की है, बाकी अल्प विराम हो, अर्ध विराम हो, उप विराम हो, ये सब के सब किस प्रकार के हैं, अंग्रेजी से ही उठाकर लिए गए हैं। हिंदी वर्तनी में मानक रूप की दृष्टि से अशुद्ध शब्द है। हिंदी वर्तनी के मानक रूप की दृष्टि से पूछा गया है अशुद्ध शब्द, तो देखिए प्रातः बिल्कुल सही है मानकीकरण की दृष्टि से, निःशब्द बिल्कुल सही है, दो रूपों में चलता है मानकीकरण में, दो रूप दिए गए हैं, हैं? इस प्रकार से भी शुद्ध होगा और निःशब्द इस प्रकार से लिखा हुआ है तो भी शुद्ध होगा, दोनों रूप शुद्ध माने गए हैं। दुस्साहस भी इसी तरीके से, दुस्साहस को भी सही माना है और दुस्साहस को भी सही माना है, लेकिन जो अंतःकरण है इसको शुद्ध माना है। ध्यान दीजिएगा, अंतःकरण, ये सवाल बड़ा महत्वपूर्ण है। अंतःकरण इस प्रकार का शुद्ध माना गया है।
संगत कथन है, अनुस्वार व्यंजन है, अर्थात अनुस्वार जो है वो क्या है? व्यंजन की विशेषता है। अनुस्वार जो लगता है वो किसकी विशेषता है? व्यंजन की। और अनुनासिक अनुस्वार इस प्रकार से लगाते हैं, अनुनासिक इस प्रकार से लगाते हैं, ये व्यंजन की विशेषता है। अनुनासिक स्वर का नासिकीय अभिलक्षण है, ये भी बिल्कुल सही है। हिंदी में ये दोनों अर्थ भेदक भी है, ये भी सही बात है। सारे के सारे तीनों कथन सही है अयोगवाह के बारे में। काव्य लक्षण के संबंध में असंगत कथन है। सीधे संस्कृत काव्य लक्षण दिए हुए हैं, उसमें से कौन सा कथन असंगत है वो छांटना है। शब्दार्थो सहितो काव्यम गद्यम पद्यम तत् द्विधा, किसका है? भामह का, बिल्कुल सही है। काव्य शब्दो यम गुणा अलंकारो संस्कृत्यो शब्दार्थो वर्तते, ये है वामन का। गुणा अलंकारो काव्यम शब्दो गुणा अलंकारो आया है वामन का। किसका है? वामन का। तद दोषो शब्दार्थो सगुणा वन अलंकृति पुनः क्वापी, किसने कहा था? मम्मट ने, बहुत महत्वपूर्ण है ये। और वाक्यम रसात्मकम काव्यम विश्वनाथ का, ये तो हम सभी जानते हैं। आचार्य मम्मट के काव्य लक्षण के संबंध में असंगत है, यानी मम्मट ने जो काव्य लक्षण दिए हैं उनके संबंध में असंगत कथन कौन सा है, अर्थात गलत बात कौन सी है। यानी मम्मट ने जो अवधारणाएं दी उनमें से कौन सी एक बात सही नहीं है। उनके अनुसार शब्द और अर्थ का सहभाव काव्य है, बिल्कुल है। और यह स्वभाव दोष रहित गुण युक्त और अलंकृत होना चाहिए, ये भी सही है। और अलंकार की अनिवार्यता पहली शर्त है, नहीं मम्मट ने तो अलंकारों को वैकल्पिक माना कि हो तो भी ठीक है, नहीं हो तो भी चल जाएगा। यानी अलंकार अगर है तो सौंदर्य में वृद्धि हो जाएगी और नहीं है तो भी मम्मट कहते हैं कि कोई बात नहीं। इसकी जगह उन्होंने पहली शर्त किसको माना था? दोष के परिहार को पहली शर्त माना था, दोष का परिहार।
दोष के परिहार को मम्मट ने क्या माना था? आ, पहली शर्त माना था। काव्य लक्षण में उन्होंने काव्य के लक्षण में कहा था कि पहली शर्त क्या है कि काव्य में दोष नहीं होना चाहिए, काव्य में गुण होने चाहिए, दोष नहीं होना चाहिए, गुण होने चाहिए, ये दूसरी शर्त है। पहली शर्त है कि उसमें दोष नहीं हो, दोष रहित होना जरूरी है, गुणों का स्वभाव जो है वो दूसरी शर्त है। सगुणान अलंकारान सहित दोष रहित जो हुई, शब्द अर्थ ताको कवित कहत विबुध सब कोई। किसका, किसकी परिभाषा है? चिंतामणि की, जो रीतिकाल के कवि है चिंतामणि, जिनको आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक माना है, उनके अनुसार ये परिभाषा है। पंडित राजशेखर के अनुसार प्रतिभा के दो भेद कौन से हैं? कारयित्री और भावयित्री। अक्सर परीक्षाओं में ये पूछा गया सवाल है, कारयित्री और भावयित्री नामक प्रतिभा के दो भेद किसने किए थे? ये पंडित राजशेखर ने। नैसर्गिकी च प्रतिभा श्रुतम च बहु निर्मलम आनंद आश्चर्य अभियोगो यस्या कारणम काव्य काव्य संपदः। काव्य हेतु के संबंध में यह कहने वाले कौन हैं? ये कहने वाले हैं दंडी। आचार्य दंडी ने कहा था, नैसर्गिकी च प्रतिभा श्रुतम च बहु निर्मलम आनंदा अभियोगो कारणम साव्य काव्य संपदम। ये किसकी है परिभाषा? दंडी की। भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में काव्य प्रयोजन बताई, उसमें असंगत है। यानी भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र जो ग्रंथ है उसमें छह काव्य प्रयोजन बताए थे, छह बताए, उसमें से देखिए धर्म है, धर्म, यश, आयु, हित, बुद्धि और लौकिक ज्ञान, ये छह तो बताए थे और काम और मोक्ष को उन्होंने नहीं बताया था।
किसके अनुसार जिस प्रकार आत्मा की मुक्ता अवस्था ज्ञान दशा कहलाती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्ता अवस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की इसी मुक्ति साधना के लिए मनुष्य की वाणी जो शब्द विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं। यानी आत्मा की मुक्ता अवस्था को क्या कहते हैं? ज्ञान दशा और हृदय की मुक्ता अवस्था रस दशा कहला, कहलाती है। रामचंद्र शुक्ल। निम्न में से कौन सा संचारी भाव नहीं है? कई बार इस प्रकार के सवाल अक्सर पूछ लिए जाते हैं तो हमें इनके बारे में थोड़ा पता होना चाहिए। जैसे संचारी भावों की संख्या तैतीस है, उनमें से कौन सा कोई दो तीन दे करके चौथा असंगत दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा। स्वप्न, श्रम, निर्वेद, अश्रु, ये अश्रु जो है वो क्या है? सात्विक अनुभाव है। सात्विक अनुभाव है। अश्रु क्या है? सात्विक अनुभाव है, न कि संचारी भाव। कल्पना में मूर्ति तो विशेष की होगी, पर वह मूर्ति ऐसी होगी जो प्रस्तुत भाव का आलंबन हो सके, उसी भाव को पाठक या श्रोता के मन में जगावे जिसकी व्यंजना आश्रय अथवा कवि करता है। इससे सिद्ध हुआ कि साधारणीकरण आलंबन तो धर्म का होता है। साधारणीकरण किसका होता है? आलंबन तो धर्म का होता है। कौन मानते हैं? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। वो मानते हैं कि मूर्ति ऐसी होगी जो प्रस्तुत भाव का आलंबन हो सके। और साधारणीकरण किसका मानते हैं? आलंबन तो धर्म का मानते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल। शंकुक के अनुसार रस निष्पत्ति के संबंध में अनुपयुक्त कथन है। शंकुक के अनुसार रस निष्पत्ति के संबंध में अनुपयुक्त यानी गलत कथन कौन सा है? गलत कथन पूछा गया है। देखिए, पहला है चित्र चित्र तुरंग न्याय। चित्र तुरंग न्याय आते ही सीधा किसका है? शंकु का है, हम सब जानते हैं। जैसे घोड़े के चित्र को ही घोड़ा कहा जाता है या राम आदि आराध्य की मूर्ति या चित्र को ही आराध्य माना जाता है। यानी चित्र को देखकर हम अनुमान कर लेते हैं कि ये घोड़ा है, घोड़े का चित्र है। के कारण अभिनेता को मूल पात्रा आदि माना जाता है। अर्थात जो अभिनेता है उसी में, जैसे राम का जिसने अभिनय किया था उसे आज हम सब उन्हीं को हम राम के रूप में, वो रूप जैसे ही राम का नाम आता है तो जो रामायण सीरीज में जिन्होंने राम का अभिनय किया था वे हमारे मन में आ जाते हैं, तो उस अभिनेता में हमें मूल पात्र राम का अनुभव हो जाता है, अनुमान हो जाता है। ये बात कौन कहते हैं? शंकुक कहते हैं। अगला है, अनुकरण रूप होने के कारण ही नाट्यगत स्थायी भाव को एक भिन्न नाम रस दिया गया है। यानी अनुकरण रूप में होने के कारण ही स्थायी भाव को एक भिन्न नाम रस दिया गया है। ये बात भी शंकुक कहते हैं। और शंकुक ने रस को स्थायी भाव की क्या मानी है? अनुकृति मानी है। और अब इस पर बात करते हैं, जो ये पंक्ति है कि प्रेक्षक को अभिनेता में रस की प्रतीति होती है। प्रतीति शब्द याद कीजिएगा, प्रेक्षक को अभिनेता में रस की प्रतीति होती है। कौन कहते हैं? लोल्लट कहते हैं। ये कथन किसका है? प्रतीति। प्रतीति प्रेक्षक को, यानी प्रेक्षक यानी जो देखने वाला है या जो श्रोता है, सुनने वाला है, उसको अभिनेता में रस की प्रतीति होती है। ये बात तो लोल्लट कहते हैं। जबकि शंकुक क्या कहता है, कहते हैं कि अभिनेता के, अभिनेता जो अभिनय करता है, जैसे राम का अभिनय जिसने किया, अभिनेता के अभिनय में क्या होगा? अभिनेता के अभिनय में मूल पात्र की मिथ्या अनुमिति होगी, यानी वास्तविकता नहीं होगी। अब वो अभिनेता है, वास्तविक पात्र तो है नहीं, लेकिन उसको मिथ्या अनुमिति होगी। अनुमान के द्वारा हम एक बार को मान लेंगे कि ये राम ही है जो अभिनय राम का कर रहा है। ये बात कौन कहते हैं? मिथ्या अनुमिति की बात जो है वो शंकुक करते हैं। असंगत कथन है। असंगत कथन पूछा गया है, मतलब गलत कथन पूछा गया है। ध्वनि के भेदों के बारे में है। ध्वनि के मुख्यतः कितने भेद माने गए हैं? तीन भेद है, वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि और रस ध्वनि। बिल्कुल ध्वनि के मुख्यतः तीन भेद है, वस्तु, अलंकार और रस। वस्तु ध्वनि कौन सी होती है? वस्तु से तात्पर्य है अर्थ का, काव्य वस्तु का, यानी काव्य का जो वर्ण विषय होता है उसी को वस्तु कहते हैं। जहां किसी कविता में वाच्यार्थ के अतिरिक्त, यानी सीधे अर्थ, सीधा जो अभिध्यार्थ है उसके अतिरिक्त किसी अन्य अर्थ की ध्वनि होती है, वहाँ वस्तु ध्वनि मानी जाती है, ये बिल्कुल सही है। वाच्यार्थ के अतिरिक्त लक्ष्यार्थ हो सकता है, व्यंग्यार्थ हो सकता है। अलंकार ध्वनि, जहाँ अलंकार कथित हो, वाच्यार्थ से अलंकार संकेतित हो। यहाँ पर केवल अलंकार कथित नहीं होगा, नाम नहीं लिखा होगा कि ये उपमा अलंकार है और ये ये कौन सा अलंकार है, ये भाई रूपक अलंकार है, इस प्रकार का नाम नहीं होगा। यहाँ पर अलंकार कथित न हो, एक ही शब्द हटाया है और इससे ये असंगत हो चुका है। तो अलंकार ध्वनि कहाँ होती है? जहाँ अलंकार कथित न हो, वाच्यार्थ से अलंकार संकेतित हो, वहाँ पर क्या होती है? ये अलंकार ध्वनि होती है। और अगला है रस ध्वनि। और रस ध्वनि में क्या है? रस केंद्रीय तत्व होता है और रस सभी अर्थ या ध्वनियों की अंतिम परिणति किसमें जाती है? रस में। अंतिम परिणति किसमें होती है? रस रूप में हो जाती है और इसी को रस ध्वनि कहा जाता है। अगला है व्यंग्यार्थ या वाच्यार्थ के संबंध के आधार पर ध्वनि काव्य के भेदों में असंगत है। यानी व्यंग्यार्थ या वाच्यार्थ के आधार पर जो ध्वनि काव्य है उसमें जो भेद किए गए हैं उसमें से असंगत कौन सा है या गलत कौन सा है? तो तीन भेद है, सीधी बात है, ध्वनि काव्य है, गुणीभूत व्यंग्य काव्य है और चित्र काव्य जिसको अवर काव्य भी कहते हैं। ये तीन प्रकार के माने गए हैं। और चौथा ऑप्शन गौण काव्य ऐसे ही दिया गया था, बिल्कुल सरल सवाल। अगला है वक्रोक्ति के भेदों में असंगत है। वक्रोक्ति के भेद माने गए हैं छह। कुंतक ने वक्रोक्ति सिद्धांत दिया है, उसमें वक्रोक्ति के भेद कितने माने हैं? छह भेद। और छह भेदों में से वर्ण विन्यास वक्रता आती है, पद पूर्वार्ध वक्रता आती है, कर्म क्रम विन्यास वक्रता आती है, क्रम विन्यास वक्रता आती है और पद परार्ध वक्रता आती है, वाक्य वक्रता आती है, प्रकरण वक्रता आती है और प्रबंध वक्रता आती है, पद वक्रता नहीं होती। ये तो ऐसे ही बना बनाया गया था, लेकिन ये सही करने के लिए छह के छह भेद याद होंगे तभी जाकर ये सवाल सही हो पाएगा।
वह वक्रता जो शब्द के प्रधान रूप पर प्रातिपदिक तथा धातु पर आधारित होती है, वह किस प्रकार की वक्रता होती है? शब्द के प्रधान रूप पर आधारित हो या फिर प्रातिपदिक पर आधारित हो और धातु पर आधारित हो, वो पद पूर्वार्ध वक्रता कहलाती है। अलंकार के संबंध में असंगत कथन है। भरत मुनि ने केवल चार अलंकार का ही उल्लेख किया था। उन्होंने भरत मुनि ने केवल चार ही अलंकार बताए थे और चार अलंकार कौन-कौन से हैं उनके अनुसार अनुप्रास है, उपमा है, रूपक है और चौथा है दीपक। ये चार अलंकार किसने माने थे? भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में चार अलंकार माने थे। अलंकारवादी आचार्य अलंकार को काव्य शोभा का मूल कारण मानते हैं, बिल्कुल मानते हैं। अलंकारवादी आचार्य कहते हैं काव्य की समस्त शोभा किसमें रहती है? अलंकारों में ही निहित रहती है। अलंकारवादी जो आचार्य है उनमें सबसे प्रमुख, सबसे पहला नाम भामह का आता है। अलंकारवादियों के अनुसार काव्य के समस्त सौंदर्य, रीति, गुण आदि किस पर आधारित होते हैं? एक ही शब्द से, रस पर आधारित नहीं होते। सीधी बात है, अलंकारवादी है तो अलंकार पर आधारित होते हैं। किस पर होंगे? अलंकार पर आधारित होते हैं। अलंकारवादी रस को क्या कहते हैं? रसवत अलंकार मानते हैं। अलंकारवादी क्या मानते हैं रस को? रसवत अलंकार मानते हैं। शब्द चमत्कार और अर्थ चमत्कार के भेद से अलंकारों के तीन भेद होते हैं, उनके संबंध में संगत है। कौन से होते हैं तीन भेद? मुख्य रूप से शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभया अलंकार, तीनों सत्य है। उपरोक्त सभी सत्य। राम साधु तुम साधु सुजाना, राम मातु भली मैं पहचाना, में कौन सा अलंकार है? बहुत महत्वपूर्ण है ये। पहली बात तो राम साधु तुम साधु सुजाना, राम मातु भली मैं पहचाना। तो यहाँ पर जो केकई है उनका और दशरथ का, राजा दशरथ जो राम जी के पिताजी है उनका और रानी केकई का संवाद है और उसमें केकई कहती है, काकू वक्रोक्ति है यहाँ पर, उसके कहने में काकू टोन से यहाँ पर पता चल रहा है राम साधु तुम साधु सुजाना, यानी राम साधु है और तुम साधुओं में भी सुजान हो, यानी वो व्यंग्य कर रही है दशरथ पर कि राम और आप दोनों सुजान नहीं हो, साधु नहीं हो। राम मातु भली, यानी राम की माता जो कौशल्या है वो कितनी भली है, मैंने पहचान लिया है। यहाँ पर केकई व दशरथ की वार्ता है और उसमें टोन के आधार पर पता चल रहा है कि यहाँ पर वक्रोक्ति या व्यंग्य किया गया है, तो ये वक्रोक्ति अलंकार है। अजो तरयो नाही रह्यो श्रुति सेवत एक अंग, अजो तरयो नाही रह्यो श्रुति सेवत एक अंग, नाक बास बेसरी लयो बसी मुकुतन के संग। इसमें कौन सा अलंकार है? पहली बात तो श्लेष अलंकार है। श्लेष अलंकार में देखिए ये अलग अलग है। दो शब्द जो है, एक तो है तरयोना और एक है बेसरी। तरयोना और बेसरी, इन दोनों में जो तरयोना है इसमें तो अभंग नहीं है, सभंग श्लेष है, सभंग श्लेष है, क्योंकि तरयोना शब्द जो है तरयोना, इसको एक तो तरयोना पूरे का कान के आभूषण के रूप में अर्थ लेना पड़ेगा और दूसरा जो अर्थ निकलेगा वो तरयो और ना को अलग करने पर निकलेगा, तो दो अर्थ निकलेंगे। देखिए एक तो है तरयो ना, यानी क्या अर्थ होगा? कर्ण आभूषण, आभूषण। और दूसरा अर्थ जो है वो इन दोनों को अलग करना पड़ेगा, तरा नहीं पार नहीं हुआ, तो यहाँ पर तो अपना कौन सा होगा? सभंग श्लेष। सभंग श्लेष कहाँ होता है? जहां पर शब्द को भंग करके तोड़ करके तो अलग-अलग अर्थ निकाले जाते हैं, तो वहां सभंग श्लेष होता है। तो तरयोना शब्द वैसे इसका मूल भाव क्या है? सत्संग पर आधारित है। सत्संग का महत्व बताया है। किसका महत्व बताया है? सत्संग का महत्व बताया है। यहाँ पर मूल भाव बिहारी का ये है, वो कहते हैं कि अगर हम सत्संग करें, वेद शास्त्र के ज्ञान को सुनने की बजाय सत्संग का लाभ लिया जाए तो जल्दी मुक्ति मिल सकती है, बजाय वेद और शास्त्र के ज्ञान प्राप्त करने की। लेकिन इसमें बाकी जो नाक बास है, श्रुति है, मुकुतन है, इन सब में कौन सा है? अभंग श्लेष है।
बेसरी है। बेसरी जो है उसके भी देखिए, एक तो नाक का आभूषण बेसरी जो है ये भी महत्वपूर्ण है, बेसरी। अब यहाँ पर कवि कह रहा है कि जो तरयोना कान का आभूषण है वो सोने का बना हुआ है, लेकिन उसकी वैल्यू, उसका मूल्य कम है क्योंकि वो कान में ही लटका रह गया। लेकिन एक छोटा सा मोती साथ में लगने के कारण बेसरी आभूषण जो है उसने नाक पर पहने जाने की शोभा प्राप्त कर ली, अर्थात उस तरयोना से ज्यादा इज्जत प्राप्त कर ली, नाक में पहने जाने की, अर्थात सम्मानजनक उसने पद पा लिया। और उसी प्रकार से वो कहते हैं कि बेसरी नामक जो वो अधम प्राणी है वो भी अगर मुकुतन के संग यानी किसी सच्चे साथी के साथ या किसी साधु के साथ संगत करते हैं तो उन्हें उन्हें फल मिलता है, उन्हें मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। और लगातार वेदों का सेवन करते रहने पर भी मुक्ति प्राप्त नहीं हो सकती। श्रुति सेवत एक अंग यानी लगातार वेद आदि को सुनने से भी मुक्ति प्राप्त नहीं हुई, लेकिन किसी अधम प्राणी ने किसी साधु व्यक्ति की संगत की और उसे मुक्ति प्राप्त हो गई। इस प्रकार से यहाँ श्लेष है और श्लेष के भी दोनों और अर्थ, दोनों भेद जो है वे हमारे सामने मौजूद है। सभंग केवल तरयोना में है, बाकी मुकुतन में भी कौन सा होगा, ये अभंग श्लेष होगा, नाकबास में भी, बेसरी में भी, श्रुति में भी अभंग श्लेष होगा। नील सरोरूह श्याम तरुण वारिज नयन, करऊ सो मम उर धाम, सदा क्षीर सागर शयन में कौन सा अलंकार है? देखिए सीधी बात है, पहले तो अलंकार इसको पढ़ करके और देखना है कि भ्रांतिमान, उपमा, उत्प्रेक्षा, संधि। तो भ्रांति, ये उपमा, उत्प्रेक्षा और संधि, इनमें से नील सरोरु श्याम तरुण वारिज नयन दिख रहा है, करऊ सोमर मम उर धाम सदा क्षीर सागर शयन। यहाँ उपमेय कौन है? सदा क्षीर सागर में शयन करने वाले कौन है? विष्णु भगवान। विष्णु भगवान जो है वो उपमेय है। और किसके समान वो शयन कर रहे हैं, किसके समान सो रहे हैं? नील सरोरु श्याम, नील सरोरु के समान लगते हैं सोते हुए, तो ये हो गया उपमान। और श्याम यानी श्याम उनका वर्ण है, वो उसके आधार पर तुलना हो रही है, तो ये हो गया क्या? साधारण धर्म। अब हमारे सामने तीन उपलब्ध है, उपमेय, उपमान और साधारण धर्म। चौथा होता है वाचक शब्द, वो उपलब्ध नहीं है। और तुलना हो रही है विष्णु जी की नील सरोरुह की श्यामता के साथ, इसलिए यहाँ पर उपमा अलंकार है। किसी प्रकार की कोई भ्रांति प्रकट नहीं हो रही है, मानो जानो आदि कहकर के संभावना व्यक्त नहीं की गई है और संदेह होने का सवाल ही नहीं उठता। किम की इस प्रकार के कोई शब्द नहीं मिल रहे हैं, तो सीधी बात है कि इसमें उपमा है। और उपमा का भी अगर भेद करें तो उपमा का भेद कौन सा होगा? वाचक शब्द लुप्तोपमा, यानी किसी भी एक अंग का लुप्त हो जाना लुप्तोपमा अलंकार बना देता है और यहाँ पर वाचक शब्द लुप्तोपमा अलंकार है। पहले आंखों में थे, मानस में वे कूद, मग्न प्रिय अब थे। छींटे वहीं उड़े थे, बड़े बड़े अश्रु वे कब थे, में कौन सा अलंकार है? सबसे पहली बात कि अश्रु जो है उनकी बात हो रही है। बात किसकी हो रही है? अश्रु की। तो अश्रु क्या है? उपमेय है। अश्रु क्या है? उपमेय है। वे पहले कहाँ थे? आंखों में थे। अब कहाँ चले गए? मानस में कूद मग्न प्रिय में अब थे। यानी प्रिय यानी जो प्रेमी है उसके मानस में अब जाकर वो वो फंस गए, अर्थात वहां जाकर के वे प्रिय बन गए, अर्थात उसकी याद में वो बाहर आ रहे हैं। छींटे वहीं उड़े थे, बड़े बड़े अश्रु वे कब थे। यहाँ मुख्य बात आई, यहाँ पर मुख्य बात आई है कि आंसुओं का निषेध किया जा रहा है। आंसुओं को क्या बना दिया? छींटे उपमान है। उपमान क्या है? छींटे। उपमेय क्या है? आंसू। इनका कर दिया निषेध और उनको बना दिया क्या? छींटे बना दिया। जो आंसू थे वे छींटे बन करके, कण बन करके जैसे उड़ गए, अर्थात अब दिखाई नहीं दे रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? उपमेय का निषेध हो रहा है। उपमेय का निषेध करके उस पर छींटे का आरोप कर दिया जा रहा है, उनको वहां पर स्थापित किया जा रहा है। सीधा दिखाई दे रहा है बड़े बड़े अश्रु वे कब थे, तो सीधा निषेध दिखाई देता है। अपनहुति अलंकार होगा, यहाँ पर अपनहुति अलंकार है। इस प्रकार से ये 50 सवाल का विश्लेषण हमने किया। इसकी अगली कड़ी में अगले सवालों के साथ उपस्थित होंगे। नमस्कार।